हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain. UPSC की तैयारी करते समय एक ये स्टेज हम सबके जीवन में कभी ना कभी आता है और आप में से भी कई लोगों के साथ ये स्टेज आ रहा होगा कि आप तैयारी तो कर रहे हो, पिछले कुछ समय से, पिछले कुछ महीनों से आप लोग पढ़ाई तो कर रहे हो, पढ़ने की कोशिश चीजों को कर रहे हो। आप में से बहुत लोग जो सेल्फ स्टडी कर रहे होंगे या फिर किसी संस्थान से जुड़े होंगे या यूट्यूब इत्यादि किसी माध्यम से पढ़ाई कर रहे होंगे। आप पढ़ाई तो कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि आप पढ़ नहीं रहे, लेकिन पढ़ाई करते करते पढ़ाई के साथ जो कॉन्फिडेंस आना चाहिए, जो ऐसा लगना चाहिए कि हाँ यार ये विषय अब हमारा तैयार हो गया या फिर अब जो है ये सब्जेक्ट ठीक ठाक आता है, अब इसमें दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ये कॉन्फिडेंस जो है वो हमको नहीं आ रहा है। क्या ऐसा आप में से किसी को महसूस होता है? क्या आप में से कुछ लोग हैं जिनको लगता है कि सर पढ़ तो लिया और एक आध बार जो है अच्छे से पढ़ भी लिया, पूरी किताब से पढ़ लिया या फिर नोट्स देख लिए, सब कुछ कर लिया, लेकिन तब भी अभी भी जब सवाल करने बैठते हैं तो बड़ा डर लगता है, ऐसा लगता नहीं कि हमारी तैयारी जो है वो पर्याप्त है। तो इस समस्या के कारण क्या हो सकते हैं और इस समस्या के संभावित इलाज क्या हैं, इनके बारे में मैं आपको आज अगले 5 से 10 मिनट में केवल बताऊंगा। छोटी सी चर्चा है 5 से 10 मिनट की, बस आपको यह बताने की कोशिश करूंगा कि इस समस्या के कारण क्या संभव हैं और इस समस्या का इलाज क्या है। ठीक है, लेकिन ये शुरू करने के पहले आपको बता दूं, अगर आप 2025 में एग्जाम दे रहे हैं और आपकी तैयारी ठीक नहीं है, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी तैयारी पर्याप्त नहीं है, तो हमारा आखिरी प्रतिज्ञा प्लस बैच आ रहा है 2025 वाले बैच के लिए। इसके बाद प्रतिज्ञा प्लस बैच नहीं आएगा, याद रखिए। एजे लाइव कोड लगा के साढ़े इक्कीस हजार रुपए में आप इससे जुड़ सकते हैं। याद रखिए P2I है, प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू सबकी तैयारी आपको कराएगा। अगर आप प्री क्लियर करते हैं तो आपकी पूरी फीस वापस हो जाएगी, आपको मेंस की तैयारी के लिए हम दिल्ली बुलाएंगे, रहना खाना पढ़ना सब कुछ आपका फ्री होगा। तो आप जो है आज ही एजे लाइव कोड लगा के साढ़े इक्कीस हजार में इस बैच से जुड़ सकते हैं। 30 तारीख से बैच शुरू हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए अब एक बार इस समस्या पर विचार करते हैं कि यार अगर हम जो है तैयारी अपनी हमारी जो है वो हम कर तो रहे हैं लेकिन ठीक से नहीं हो पा रही, या फिर हमको ऐसा लगता है कि कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, तो इसके संभावित कारण क्या हैं? एक बार इसके संभावित कारण समझने की कोशिश करते हैं। यार देखिए, इसके कारणों में से पहला कारण जो है वो तो यह है कि कोई कारण नहीं है। अब आप कहेंगे ये कैसा कारण हुआ, लेकिन ये होता है। ये क्या होता है कि कई बार कारणों में से एक संभावित कारण यह होता है कि अपनी तैयारी पे संदेह करना यह एक सामान्य प्रक्रिया है। पहला कारण तो यह है कि यह सामान्य प्रक्रिया है, आपकी तैयारी अगर अच्छी भी है, ठीक भी है, तो भी आपको थोड़ा सा डर जो है वो लगता रह सकता है। यह सामान्य प्रक्रिया है, यह तैयारी का हिस्सा है और आप जो है इसको एक सामान्य प्रक्रिया भी मान सकते हैं कि ठीक है यार, अगर आपने पर्याप्त पढ़ाई करी है, मेहनत करी है, श्रम किया है, अगर आपसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो रहे हैं, अगर आप कोई टेस्ट सीरीज कर रहे हैं तो उसमें ठीक ठाक सवाल कर पा रहे हैं, तब भी आपको लग रहा है कि आपकी तैयारी पर्याप्त नहीं है, कोई बात नहीं, ठीक है, मतलब ये तो भाई पार्ट एंड पार्सल है, डर लगना तो एक आम बात है, वो चलता रहता है, इसमें कोई खास दिक्कत नहीं है, इसमें कुछ ज्यादा सोचने विचारने करने की आवश्यकता नहीं है, जो पढ़ रहे हो जैसे कर रहे हो वैसे ही करते रहो और कुछ ज्यादा बदलो मत। लेकिन यह बात भी सही है कि अगर आपको डर लग रहा है तो उसको ऐसे ही खारिज ना कर दो कि यार ये तो सामान्य प्रक्रिया है, सबके साथ ही ऐसा होता है, सबके साथ ऐसा होता है। लेकिन यह फर्क करना जरूरी है कि जो सबके साथ होता है आपके साथ वो हो रहा है या वास्तविकता में आपकी तैयारी में कमियां हैं। ठीक है, तो इसके लिए जो कुछ प्रमुख कार, दूसरा प्रमुख कारण क्या होता है वो ये होता है कि आपकी पढ़ाई में जो है गहराई की कमी है। इसको मैं आपको समझाता हूं। डेप्थ की कमी है। डेप्थ क्या होती है? अक्सर डेप्थ की कमी के कारण ऐसा बहुत कॉमनली होता है कि आपने, आपको किसी ने बताया कि यार पॉलिटी पढ़ लो, पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत पढ़ लो, आपने लक्ष्मीकांत किताब खरीदी, अच्छी किताब है, नो डाउट बहुत अच्छी किताब है लक्ष्मीकांत, आप लक्ष्मीकांत खरीद लाए, आपने पन्ना दर पन्ना उसको पढ़ना शुरू कर दिया, अंडरलाइन अंडरलाइन करना शुरू कर दिया, ये सब करना शुरू कर दिया। लेकिन हुआ क्या, लक्ष्मीकांत में देखिए क्या है, वो एक टेक्स्ट बुक है और टेक्स्ट बुक के साथ सबसे बड़ी लिमिटेशन, सबसे बड़ी सीमा क्या होती है कि टेक्स्ट बुक जो है उसमें वो आपसे बात थोड़ा ना करती है, टेक्स्ट बुक में तो लिखा है और भाषा के भी जो उतार चढ़ाव है, जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मैं एक रोबोट की तरह आपसे बात नहीं कर रहा। देखो आपको समझ में आ रहा है, मेरी एक वॉइस मॉड्यूलेशन है, मैं आपसे ऐसे भी तो बात कर सकता हूं, आपकी तैयारी ठीक प्रकार से चल रही है या नहीं ये तय करना आपका काम है। अगर मैं ऐसे बात करूंगा तो आपको शायद मेरी बात ठीक से अच्छी नहीं लगेगी, समझ में नहीं आएगी। लेकिन अगर इसी बात को मैं ऐसे कहूं, आपकी तैयारी अगर ठीक से चल रही है या नहीं ये तय करना आपका काम है। ठीक है, तो वॉइस मॉड्यूलेशन का फर्क समझ रहे हो? तो किताबों में कोई कोई वॉइस मॉड्यूलेशन नहीं होता। तो अक्सर क्या होता है, बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें जो किताब में लिखी होंगी शायद, वो आप ठीक से रजिस्टर नहीं करते, उनको आप इग्नोर करते चले जाते हो। कई बार क्या होता है, किताब पढ़ते समय हम अपने हालात से समझौता भी कर लेते हैं। हालात से समझौते का क्या मतलब है, आपने एक पैराग्राफ पढ़ा, आपको कुछ खास समझ में नहीं आया, उसका मतलब क्या है, तो बजाय इसके कि आप इस पर डिग डीप करो, यानी कि ज्यादा और सोचने की कोशिश करो, अनुसंधान करो, पढ़ो, किसी से पूछो, आप उस पैराग्राफ को बोलते हो छोड़ो यार आगे पढ़ते हैं, ठीक है, और आप आगे पढ़ना शुरू कर देते हो। तो इससे क्या होता है, आपकी किताब खत्म तो हो जाती है, लेकिन आपकी तैयारी में वो डेप्थ नहीं आती, आप, आपकी विषय पर वो पकड़ नहीं आती जिससे आप में कॉन्फिडेंस आता है।
ठीक है, तो ये कॉन्फिडेंस जो है, इस ये एक चीज आप इवैल्यूएट जरूर कीजिए अपने बारे में कि क्या आपकी तैयारी में गहराई की कमी है या नहीं है। इस बात को आप समझिए, ये एक चीज आपको असेस करनी पड़ेगी। या फिर कई कई बार लोग ये करते हैं, मैंने सर एनसीईआरटी पढ़ ली है, बस मेरी तो तैयारी हो गई, एनसीईआरटी से UPSC नहीं निकलता। एनसीईआरटी जरूरी है, लेकिन केवल एनसीईआरटी से UPSC नहीं निकलता, यह भी आपको याद रखना है। तो आपने पर्याप्त मात्रा में पढ़ाई करी है या नहीं करी है, यह आपको जानने की आवश्यकता है। दूसरी जो तीसरी प्रॉब्लम जो होती है वो क्या होती है कि आपका विषयों का संतुलन गड़बड़ हो। विषयों का संतुलन, इसमें क्या होता है कि यार आपने एक ही विषय को बहुत लंबे समय तक पढ़ा, वो भी खास तौर पे वो विषय जो आपको समझ में आ रहा था, जो आपको अच्छा लग रहा था। मान लो आपका हिस्ट्री बहुत बढ़िया है यार, हिस्ट्री आपको अच्छी भी लगती है, समझ में भी आ जाती है, आप छह आठ महीना हिस्ट्री पढ़ते रह गए। इकोनॉमिक्स में आपको डर लगता है, ज्यादा समझ में नहीं आता, इकोनॉमिक्स आपने बीस दिन में खत्म कर दिया। तो होगा क्या कि आपको अंदर से यह अपराध बोध रहेगा, अपराध बोध रहेगा, यह डर जो है आपको हमेशा रहेगा कि यार इकोनॉमिक्स तो ठीक से नहीं पढ़ा, इकोनॉमिक्स के साथ तो थोड़ी सी धोखाधड़ी मैंने इस परीक्षा में इस बार कर दी है। यह आपको हमेशा एहसास होता रहेगा और यह गड़बड़ संतुलन जो है वो आपके कॉन्फिडेंस को हमेशा कम करता रहेगा। यह बात सही है। अगला बिंदु जो इसमें होता है वो होता है अगर आप अभ्यास ना करें। कि कई बार क्या होता है, पढ़ लेते हैं लेकिन क्या होता है कि देखिए जो आपने जिस तरह से पढ़ा है वो उस तरह की ही भाषा में पूछा जाए ऐसा जरूरी तो नहीं है। उसी बात को किसी दूसरे तर्क में पूछा जा सकता है, उसी बात को किसी दूसरे प्रारूप में पूछा जा सकता है, उसी बात को किसी अन्य स्टेटमेंट, किसी अन्य विषय के साथ जोड़कर पूछा जा सकता है। तो अगर आपने पर्याप्त मात्रा में अभ्यास नहीं किया है तो आपको जो है इस तरह का क्रश, इस तरह का प्रश्न देखते ही आपके हाथ पांव फूलने लग जाते हैं, आपको डर लगना शुरू हो जाता है कि यार ये पता नहीं कहां से आ गया, ये तो मैंने कभी सोचा ही नहीं, ये तो मैंने कभी पढ़ा ही नहीं। इसके अलावा प्रश्न सॉल्व करने की बहुत सारी तकनीकें भी होती हैं कि आप एलिमिनेशन मेथड भी लगाते हो, आप ये देखते हो कि जहां पे सर्टेन स्टेटमेंट होता है वो आमतौर पे गलत होता है, ठीक है। तो इस तरह की चीजें जो होती हैं, तो इस तरह की आपको तकनीकें आती नहीं है, तो आपको तो क्वेश्चन देखते ही डर लगता है, आपको लगता है ये तो मैंने कभी पढ़ा नहीं, ये तो मेरे जो है रीच के बाहर है, मेरी पहुंच के बाहर है। जबकि आप थोड़ा सा अगर आप प्रैक्टिस करते तो इस तरह के क्वेश्चंस आप कर पाते। तो इसके कारण क्या होता है, अभ्यास की कमी से भी आपका कॉन्फिडेंस कम होता है। इसके अलावा एक और जो प्रमुख बिंदु रह गया, क्या क्या हो गया, गहराई की कमी हो गई, विषय का संतुलन हो गया, अभ्यास की कमी हो गई, ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभ्यास की कमी के लिए मैं हमेशा बोलता हूं कि और कुछ करो मत करो, टेस्ट सीरीज जरूर करो यार सब लोग। टेस्ट सीरीज जो है वो अपने आप में बेहद ज्यादा जरूरी है। टेस्ट सीरीज के बिना अगर आप तैयारी करोगे तो बड़ी दिक्कत आपको आने वाली है। तो अगला बिंदु और आखिरी बिंदु जो इसमें है वो है करंट अफेयर्स की कमी।
यार देखो, बहुत सीधी सीधी बात है, करंट अफेयर्स के UPSC में दो रोल होते हैं। पहला रोल तो सिंपल है कि भाई इस पे सीधे सीधे सवाल पूछे जाते हैं, करंट अफेयर्स के सीधे सवाल आ जाते हैं, तो भाई वो अगर आपने पढ़ा है तो आप बता दोगे, नहीं पता नहीं पढ़ा है तो नहीं बताओगे। दूसरा एक चीज ये भी है कि स्टैटिक टॉपिक से भी, क्योंकि स्टैटिक टॉपिक्स में यार बहुत सारा है पढ़ने को UPSC में, तो कौन सी चीज पढ़नी चाहिए और कौन सी चीज नहीं पढ़नी चाहिए ये तय करने में, इसको शॉर्टलिस्ट करने में भी करंट अफेयर्स का बहुत बड़ा रोल होता है। भाई जो चीज न्यूज में रही, जो जानवर न्यूज, जैसे जो जानवर न्यूज में रहा उस जानवर के जीवन से सवाल आ जाते हैं। अब यार ये पूछा गया पिछले साल की चीता कैसी आवाजें निकालता है, तो आप बोलोगे सर मैं छोड़ना सारे जानवरों की आवाजें सुनता रहूंगा। अरे पर चीते भारत बाहर से मंगवा रहा था ना, याद है अफ्रीका से चीते आ रहे थे कूनो नेशनल पार्क में, इनमें से कुछ की मौत भी हो गई थी, याद है। तो आप चीता क्योंकि न्यूज में था तो चीते के बारे में सब पढ़ लो। ऑब्वियसली आप दुनिया के सारे जानवरों की आवाजें तो नहीं सीख के जाओगे, इसका तो कोई लॉजिक नहीं है, लेकिन चीता कैसी आवाज निकालता है ये सीख लो। बात समझ रहे हो कि नहीं? तो स्टैटिक कंटेंट जो है उसमें भी ये अपने आप में आवश्यक है, उसमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना ये भी आपको करंट अफेयर्स बताता है। तो अगर हमने करंट अफेयर्स को ठीक से नहीं किया है तो इसकी एक कमी जो है वो हमारी तैयारी को डीरेल करती है, हमारी तैयारी को गड़, जो है गड़बड़ करती है, एक पटरी से उतार देती है, तो उससे भी हमारा कॉन्फिडेंस कम होता है। तो भाई आप ये चार प्रमुख बिंदु होते हैं, ये तो सामान्य प्रक्रिया है, ये तो सबके साथ रहेगी, हर, हर किसी के साथ होती है, लेकिन ये चार बिंदु जो हैं इनको अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो मैं आपसे आग्रह करूंगा कि आप हमारा जो आखिरी प्रतिज्ञा प्लस बैच आ रहा है, क्योंकि इसके बाद 2025 के लिए आप बहुत लेट हो जाएंगे, उस प्रतिज्ञा प्लस बैच से आप जुड़ सकते हैं। रोज तीन घंटे की उसमें लाइव क्लास होगी, मेंटोरशिप मिलेगी, डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, अभ्यास की कमी को एकदम खत्म करेगा आपको पूरी तरह से। करंट अफेयर्स के लिए सीएपी प्रोग्राम है, डेली आपको करंट अफेयर्स की जानकारी प्राप्त होगी। आपके विषयों के संतुलन को बरकरार रखने के लिए हर विषय को प्रॉपर टाइम टेबल के साथ पढ़ाया जाएगा। तीन तीन घंटे की लाइव क्लास होगी ताकि किसी भी विषय में जानकारी में गहराई की कमी ना रह जाए, UPSC लेवल की पढ़ाई आप कर पाएं। तो ये सारी चीजें सुनिश्चित की जाएंगी अगर आप हमारे प्रतिज्ञा प्लस बैच से जुड़ते हैं। और ये बैच जो है बेटा आपको एजे लाइव कोड लगाकर मिल जाएगा इक्कीस हजार चार सौ निन्यानवे में, तीस तारीख से शुरू हो रहा है। तो आज ही इससे जुड़िए और अपनी तैयारी को सही आकार प्रदान कीजिए। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।